सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों।
तो दोस्तों आपके पास पुराना Voter Id Card है और उनको आप नए Voter Id Card में कन्वर्ट करना चाहते हो तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल के साथ बताने वाला हूं कि आप अपने पुराने Voter Id Card को जो ब्लैक एंड वाइट है उनको एक नया Voter Id Card मतलब कि colour voter ID card PVC card में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल में यहाँ पर सर्च करना है Voter Service Portal और एंटर कर देना है। यहाँ पर जो पहली लिंक शो हो रही है Voter Service Portal Election Commission of India, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों पोर्टल हमारा ओपन हो चुका है। अभी हमें सबसे पहले यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करना है यानी कि रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पर साइन अप वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। दोस्तों कुछ डिटेल्स फिलअप करनी है, जैसे कि यहाँ पर हमें मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है, ईमेल आईडी यहाँ पर डाल देना है, उसके बाद नीचे कैप्चा शो हो रहा है वो कैप्चा यहाँ पर फिलअप कर देना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको अपना Voter Id Card number डालना होगा, अपना नेम डालना होगा और आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन बहुत ही आसान है। जैसे आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर या फिर Voter Id Card number डालना है, पासवर्ड यहाँ पर फिलअप करना है, कैप्चा यहाँ पर डालकर रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी यहाँ पर डालने के बाद वेरीफाई एंड लॉगिन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों लॉगिन हम हो चुके हैं। अभी हमें पुराने Voter Id Card को नए Voter Id Card में बदलने के लिए यहाँ पर हमें फॉर्म एट वाला ऑप्शन है वो फिलअप करना है। तो अभी यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, फॉर्म एट है ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर हमें एप्लीकेशन फोर, तो अगर आप खुद के लिए करना चाहते हो तो सेल्फ ऑप्शन सिलेक्ट कर लो, अगर दूसरों का करना चाहते हो तो यहाँ पर अदर इलेक्टर वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर उनका जो Voter Id Card है वो नंबर यहाँ पर फिलअप करके सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। हम खुद का कर रहे हैं, सेल्फ पे क्लिक करना है, Voter Id Card number आपका आ जाएगा, सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देना है। आपके Voter Id Card की डिटेल्स यहाँ पर शो होगी, अगर ये आप ही की है तो नीचे ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों एप्लीकेशन आप किसके लिए कर रहे हो तो यहाँ पर देखो पहला है शिफ्टिंग करना है आपको, जो दूसरा ऑप्शन है वो है कि आपको करेक्शन करना है और तीसरा ऑप्शन यहाँ पर है issue of replacement EPIC without correction. तो हमें तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो चूज़ करना है, हमें करेक्शन नहीं करना है, दूसरा Voter Id Card मंगवाना है जो कलर वाला होता है वो। ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपकी डिटेल्स वो यहाँ पर आ जाएगी, जैसे आपका स्टेट है, आपका डिस्ट्रिक्ट है, आपकी विधानसभा है और यहाँ पर हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपका नेम एंड आपका Voter Id Card number show होगा, नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जिसके लिए आप सबमिशन कर रहे हो तो ऑलरेडी यहाँ पर देखो सिलेक्टेड आ चुका है इश्यू ऑफ रिप्लेसमेंट एपिक।
अभी नीचे आना है, नीचे यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर आप किस किसके लिए एप्लीकेशन कर रहे हो, तो हमें पुराना Voter Id Card नए Voter Id Card में कन्वर्ट करना है, तो हमें डिस्ट्रॉयड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर अगर आप लॉस्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करते हो तो आपको यहाँ पर एफआईआर का कॉपी है वो अपलोड करना होगा। तो बेहतर है आप दूसरा वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लो या फिर आप तीसरा वाला ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हो दोस्तों। तो हम यह दूसरा वाला ऑप्शन सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको जहाँ से भी ये फॉर्म फिलअप कर रहे हो सिटी का नेम यहाँ पर डाल देना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जो कैप्चा शो हो रहा है वो कैप्चा हमें यहाँ पर फिलअप कर देना है और नीचे प्रीव्यू एंड सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपका फॉर्म एट है वो यहाँ पर पूरा आ जाएगा। आपको एक बार रिव्यू कर लेना है, इसको कंफर्म कर लेना है। अगर कोई इश्यू है तो आप यहाँ पर नीचे कीप एडिटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको सुधार कर सकते हो, अदरवाइज सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करते हो यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर है वो जनरेट हो जाएगा, जिससे आप अपना एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हो और अपना जो रिसिप्ट है वो डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हो। अभी एप्लीकेशन को ट्रैक कैसे करना है तो फिर से इस पोर्टल पर आना है, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर रेफरेंस नंबर आपको डाल देना है। यहाँ से आपको अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करते हो तो आपको आपका ट्रैकिंग है वो शो हो जाएगा कि आपका process कहाँ तक पहुँचा है दोस्तों, ठीक है। जिसे आपका process हो जाता है, अप्रूव्ड हो जाता है, तो बाय पोस्ट आपके घर पर न्यू Voter Id Card को अब भेज दिया जाएगा।
तो दोस्तों।
तो ये था process. आप अपने पुराने Voter Id Card को इस तरह से नए Voter Id Card में, pvc voter Id card में कन्वर्ट कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें। Thank you so much for watching.